ओ भाई, ओ भाई। Well hello guys, my name is Anand A K A Deva, welcome to Deva reacts. तो bhool bhulaiyyaa 3 का टीजर आ चुका है। bhool bhulaiyyaa 2 भी हम लोगों ने देखी थी और वो एक्चुअली मुझे सरप्राइजिंगली अच्छी लगी थी। मतलब not better than Bhool Bhulaiyaa Akshay Kumar वाली, बट अच्छी थी। तो अभी देखते हैं कि इसका थर्ड पार्ट कैसे होगा। बल्कि इसका हमें टीजर ग्लिम्स bhool bhulaiyyaa 2 के एंड में ही दिया दे दिया गया था शायद। तो देखते हैं कि क्या है इसके टीजर में और कौन सी और स्टोरी हमें देखने को मिलती है। तो हाँ, स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना। सो स्टार्ट करते हैं, वन टू थ्री स्टार्ट। ओ vidya balan है इसमें, tripti dimri है।
शक्चुनी, बेदमागी, मेरा सिंहासन उसको दिया तूने।
ओके, यो वॉइस, मतलब वॉइस सुन के ही फट रही है
क्या लगा, कहानी खत्म हो गई? दरवाजे तो बंद होते ही हैं
यार।
कितनी बार छीनोगे इसे मुझसे?
अक्षय कुमार दिखेंगे इसमें तो मजा ही आ जाएगा।
ताकि एक दिन फिर से खुल सके।
ये मेरा सिंहासन है, ये हमारा सिंहासन।
ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, भाई भाई भाई, मजा आएगा।
बेवकूफ है दुनिया जो भूतों से डरती है।
लेकिन भूत है, सेकंड पार्ट में दिखाया गया था। तबू भी है क्या इसमें? कौन था वो? ओ भाई, ये गाना तो चाहिए ही चाहिए, वरना वाइब ही नहीं आएगी bhool bhulaiyyaa वाली।
अरे एक नंबर की डायन है वो, भूतनी चुड़ैल वैम्पायर, खून देखते ही आ जाती है।
ओ ओ ओए ओए, वो देखा, पीछे देखा, रू बाबा। मां की आग, मतलब एक्सपेक्ट नहीं किया था, इतना अच्छा लगा मुझे ये टीजर। सच में vidya balan वापस आ रही है। मैंने टाइटल में पढ़ा ही नहीं था कि vidya balan है इसमें और tripti dimri है। बट भाई साहब, आ, मैंने हाल ही में bhool bhulaiyyaa फिर से देखी थी, पहली वाली, तो उसमें मैंने vidya balan का वो सीन देखा था, बेड को उठा देती है और चिल्लाने लगती है। तो हाँ, वैसा ही एक सीन हमें यहाँ पे भी देखने को मिला कि कुर्सी हवा में उठा देती है, जो भी सिंहासन कह लो उसे हवा में उठा के रखती है। पर अभी तक हमें ये कंफर्म नहीं हुआ है कि ये vidya balan का वही कैरेक्टर है जो हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट में देखा था, या सिर्फ vidya balan एज एक्ट्रेस कोई और कैरेक्टर प्ले करने के लिए आई है जो पजेस होंगी फिर से। तो I don't know कि कनेक्शन क्या होगा, बट इंटरेस्टिंग लग रहा है और मजा आएगा। लेकिन इस बार भूत कौन होगा, क्योंकि तब्बू तो चली गई थी गुड भूत बन के, अब कौन आ गया जो सबकी लेने वाला है। आई I know कि vidya balan का ही कैरेक्टर है, बट वो पजेस्ड है, एक्चुअल भूत तो डिफरेंट होगा ना, तो वो कौन होगा। एंड I hope कि अक्षय कुमार हमें इसमें देखने को मिले। बाय गॉड, मतलब पैसा वसूल, क्रेजीनेस और जो जो मतलब क्या बोलते हैं, एक नया जो हाइप क्रिएट करेगा फिल्म के लिए, वो कैरेक्टर हो सकता है। वो सच में वो कैरेक्टर अगर फिल्म में होगा तो मजा ही आ जाएगा। मे बी हो सकता है होगा भी, क्योंकि vidya balan वापस आई है तो अक्षय कुमार क्यों नहीं। बट हाँ, इस बार हमें आ, पिछली बार की तरह ही एक एक्चुअल भूत देखने को मिलेगा। जैसे कि फर्स्ट पार्ट में कोई भूत नहीं था, बल्कि वो साइकोलॉजी को लेके हमें दिखाया गया था कि मल्टीपल पर्सनैलिटीज और वैसा कुछ दिखाया गया था। तो इसमें ऐसा नहीं है और पिछली फिल्म में भी नहीं था, तो वो चीज़ अच्छी लगी क्योंकि मैं एक्चुअल भूत देखना चाहता हूँ, क्योंकि हाल ही में मैंने स्त्री भी देखी है, तो हाँ मैं एक हॉरर कॉमेडी फिल्म देखना चाहता हूँ। तो I guess ये फिल्म हमें वैसा ही कुछ दिखाने वाली है। और ऊपर से मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि कियारा आडवाणी के कैरेक्टर के साथ क्या हुआ, आ, क्योंकि यहाँ पे अभी tripti dimri है, तो मे भी हो सकता है कि कियारा आडवाणी को रिप्लेस कर दिया है tripti dimri ने, या फिर रूह बाबा अपना जो अपना नाटक कर रहा था सेकेंड फिल्म में, वैसा ही नाटक करने कहीं और गया है और वहाँ पे tripti dimri से उसकी मुलाकात हुई है, तो ऐसा कुछ हो सकता है। बट who knows, अभी ट्रेलर आएगा तो पता चलेगा कि हमें इसमें क्या क्या देखने को मिलता है। लेकिन जेन्युइनली मुझे टीजर ट्रेलर बहुत अच्छा लगा। आप लोगों को ये टीजर कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और मेरा reaction कैसा लगा ये भी बता देना। पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ do subscribe, क्योंकि ऐसे और भी वीडियोस आएंगे। और बैलरीना का भी ट्रेलर आया है तो उसके ऊपर भी reaction करूंगा, तो नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो हाँ, मिलता हुआ इसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.